Hey guys, what's up? This is Shumariv from eGazzets4U. दोसों, इस वीडियो में हम लोग देख लेंगे Windows 10 की April 2018 के अपडेट के बाद, क्या नया नया फीचर्स आया है दोसों. हाँ दोसो, जैसे अब सभी को पता है, from 38th of April 2018, Windows 10 की अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है. अगर आपके पास नोटिफिकेशन पर अपडेट ये नहीं आया है, तो भी आप कर सकते हो, वो भी मैं दिखा दूँगा ये वीडियो पर कैसे आप कर पाओगे. तो विदाउट फॉद एडियो, लेट्स गेट स्टार्टेट. सबसे पहले दोसु ये विदाउट का अपडेट नोटिफिकेशन सेहीं, आपको फिफ ने से पहले मिलेगा नहीं, तो इसलिए आपको सेटिंग्स में जाना परेगा, अगर उस फि ने से पहले कर रहेएं, उसकर अब एदूडाद फिब बढूर्ट जाना परेगा, और यह भी हो जागा खुद बाखुद इस टेम पे में वीडियो पॉस कर लूँगा तो यह इसी स्टेप से अपडेट इंस्टॉल हो जाए कि उसके बाद मैं दिखाऊंगा आपको क्या-क्या नया फीचर आता है दोस्तों इंडोस्टेन के यह नया अपडेट में दोस्तों सबसे पह किये हो क्या-क्या चीज अब ब्राउस किये हो वो सारा हिस्ट्री यहां पे चला आता है इसका एक और शॉर्टकट है जो कि है अगर आपके माउस पैट सपोर्ट करता है तो चारो उली एक साथ माउस पैट पे अप रखोगे या फिर स्वाइप अप करोगे आपके माउस प अब देखना चाहते हो तो वह तर्ण आउन करता आप देख सकते हो तो इससे क्या होगा कि दोस्तों आपको यह पता चल जाएगा कि कौन कौन से फीचर्स या फिर कौन कौन से वेबसाइट कौन से चीज अब यूस के हो अपने लैप्ताप पर या फिर अपने जाना परेगा उसके बाद जो system का option है system में आपको जाना परेगा और system में जाने के बाद shared experiences पोल के जो है यहाँ पर आप देख पाओगे कि कहा कहा से यह nearby sharing कौन कौन से यह off क्या हुआ है अगर आप Bluetooth और Wi-Fi दोनों में connect हो तो यह on करने से अब nearby sharing कर सकते हो लेकिन दोस्तों यह आपको याद रखना परेगा कि जिस जिस laptop या फिर desktop में आप sharing करता चाहते हो वहाँ उस particular laptop और desktop में भी आपका latest version of this Windows 10 update of April 2018 होना चाहिए तब जाके आप यह देख पाओगे दोस्तों थर्ड चीज है वो है focus assist दोस्तों यह actually in real terms या फिर layman terms यह do not disturb है तो इसको यह update ने focus assist का नाम दिया है यह देखने के लिए आपको settings में फिर से जाना परेगा system में जाना परेगा और इसके बाद आप देख पाओगे या पे focus assist बोल के यह आता है तो focus assist में आप तीन आपको यह customer जो priority list आता है वो priority list अपको पहले select करना परेगा अगर कोई भी app आपको डालना है priority list में वह यह add an app करके अब डाल सकते हो तो इससे क्या होगा आपको priority set हो जाएगा priority set से उसी priority से अगर कोई भी notifications आएगा तो वो option में वो दिखेगा दोस्तों तो यह हो गया एक do not डिस्टर जैसे कोई चीज जो की नाम दिया है focus assist port के दोस्तों next point है वो है password recovery tool for local accounts यह दिखाने के लिए दोस्तों पहले अपको फिर से windows menu में जाके settings में जाना परेगा और इसके बाद accounts में जाना परेगा पहले क्या होता था दोस्तों अगर आप Microsoft Windows 10 में login करते हो without your outlook expression फिर Microsoft account क कोई भी और account से तो वो account का password आपको remember करके रखना चाहिए वो recover करने का कोई भी option नहीं था पहले दोस्तों लेकिन with the April 2018 update आप यहाँ पे यह कर सकते हो अब जैसे कि आप देख पाओगी कि यहाँ पे है sign in with the local account instead यह click करके आप कोई भी local account में current password पहले देना परेगा जो account आपक कर सकते हो और वो recovery भी कर सकते हो अगर आप password भूल जाते हो तो क्योंकि वो local account में करने के लिए आपको एक security question देगा वो security question answer होने से यह remember your password का option highlight हो जाएगा तो यह बहुत बढ़ा चीज है जो कि एक latest update में आया है इसमें और ज्यादा features आप add कर पाऊगे क्योंकि जरूरी नह जी पी यू अगर आपके laptop या फिक स्टॉप में external graphics card और inbuilt graphics card दोनों ही है जैसे मेरी यह laptop में है तो यह latest windows 10 April 2018 के update के मुताबिक अब चूज कर सकते हो कौन से apps कौन से graphics पर रान होगा यह करने के लिए फिर सब को windows button में जाके settings में जाना परेगा फिर यहापे system में आपको जान जाना परेगा graphics settings में जाने के बाद choose an app to set preference तो यहाँ पर जाके आप browse कर सकते हो अपने apps जो जो इंस्टॉल किया हुआ है अपके laptop में या फिर अपके desktop में और particular apps अगर आप select करोगे वो select करने के बाद जैसे में दिखाता हूँ आपको जैसे में यहाँ पर Assassin's Creed Origins पोल के जो म यह एप कौन से graphics card को use करेगा system default, power saving या फिर high performance तो उस सबसे जैसे कि आप set करोगे high performance अगर अगर अप select कर देते हो high performance मतलब हो automatically आपका external graphics card है जैसे यहाँ पर NVIDIA, G4, GTX 1050 external graphics card है वो graphics card use करेगा अब मुझे चाहिए कि यह game वही graphics card use करे तो मैं यहाँ पर यही select कर चुका तो यह बहुत महत्यपूर अपडेट आया है यह दोस्तो लेटेस्ट अपडेट ऑफ विंडोस 10 2018 एप्रिल का यह अपडेट से जहाँ पर आप सिलेट कर पाऊगे कौन सा एप कौन सा ग्राफिक सेटिंग में रन होगा दोस्तो नेक्स्ट बिग चीज़ जो है वो है डाइगनेस्टिक डेटा वीवर मतलब अब विंडोस में जो आप सर्फ करते हो कुछ भी सर्फ करते हो अपने डैप्टॉप पर यह फिर देक्सटॉप पर तो वो डाइगनेस्टिक अपको फीड़एक के तहर पर Microsoft यह फिर व देखना यह options आया है यहाँ पर यहाँ पर जाके अब basic और full view यह कोई भी आप चीज़ कर सकते हो जैसे कि आप देख पाऊगी कि basic में send only info about devices, settings, capabilities and whether it's performing properly or not, diagnostic data is used to keep windows secure and up-to-date troubleshooting problems and make product improvements और full अगर अब select करते हो जैसे ही आप फूल select क्या हुआ है तो basic diagnostic data के साथ-साथ info about websites, browsers, apps, features, additional info, device, health, devices उसे एकदम detailed data Microsoft Windows के पास जाएगा, कोई भी issues होता है, कोई भी apps में, कोई भी problem आता है यूज करने की time पे तो वो पूरा diagnostics data वाप पे जाएगा उसे साबसे काम होगा और उसे साबसे और enhance field देगा next time messages के लिए तो यह बहुत अच्छा feature include हुआ है इस update में दोस्तों and finally, lastly, जो point है दोसों, वो है Microsoft Edge हाँ दोसों, एक simple सा चीज, जो कि Chrome browser और बाकि सारे browsers में था, वो Microsoft Edge में अभी तक नहीं था, वो था mute button अगर आप कोई भी video देख रहे हो, कि यह फिर कोई भी website में जाते हो, जहाँ पे sound है, तो वो sound को off करने के लिए ये by default mute button भी दिया है जैसे कि अब देख पा रहे हो, कि अगर मैं यह tab पे right click करता हूँ, इसके बात यह mute tab आता है, mute tab होने से, यह particular sound जो वीडियो पे चल रहा था, वो बंद हो जाएगा, mute हो जाएगा, यह feature आया है दोसो, in the latest April 2018 update of Windows 10 अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया है, तो subscribe करना मत भूला मेरे चैनल को, और उसके बगल में जो notification का बेला है, उसको भी on करके रखना, ताकि आपको notifications आए जब भी में नया वीडियो अपलोड करू मेरे चैनल पे, तो हपसु यह वीडियो helpful रहा है आप सभी के लिए, चुतना हो सक इसको like कीजिए और share कीजिए सभी के साथ, क्योंकि knowledge और information सभी के साथ बढ़ना चाहिए, so that will be it guys, bye for now.